यह स्वेत इंद्रेजाव यह कहे कि व्राइटिया टिंक्टोरिया यहां ग्रोथ होता रहता है तो हम निकाल देगे ग्रोथ जबर जस्त हुआ है कुछ इन दोले बारिश हुई थी तो इसने ग्रोथ पकल लिया है अब यह ब्राइश अन्मुंटेट है उसको मैं निकाल त्रेट उसको भी निकाला पड़ेगा तो इस तरह दोस्तों प्लांट को क्लियर रखना है और इस तरह के ब्राइश होती है वो सारा निट्रेंट सौक ले जाती है यहां भी देखिए अंदर उनी सी करवसेनी के लिए तो इसी अनुन पर ब्राइश होती रहती है तो फिर ज क्योंकि यहां देखिए अंदर उनी पार्ट से ग्रोथ होने लगता है क्योंकि इंटरनेट के दोनों तरफ से इसमें ग्रोथ होता है इसलिए इस प्लांट में अभी तक फ्लावरिंग नहीं है दूसरा प्लांट है इसमें फ्लावरिंग अभी वी एक फ्लावर तो होगा है इसमें अब तक नहीं हुई तो यहां मल्टिप्लाइ करने के लिए इस तरह ट्रिम भी कर रहे हैं कि अब ग्रोथ करेगा प्लांट मॉनसुन भी ग्रोइंग सीजन ही है दोस्तों स्प्रिंग के बाद जो ग्रोथ हुआ था उसमें ठहराव आया फिर अब बारिस के पानी की वज़े से अब यह फिर से ग्रोथ करना स्टार्ट कर देंगे दूस्तों एक अलग सा स्टाइल दे रहे हैं हम इस प्लांट को लेख सकते हैं इस तरह का स्टाइल है पहले क्रेजी ब स्टाइब के रूट होते हैं तो उसको हम इस तरह औरना मेंटेशन के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं दोस्तों पर जब भी मौका में लिए डेट पार्ट है इसा निकलते रहेंगे तो फिर यह हीलिंग होना अपना बंद नहीं करेंगे जल्दी से हीलिंग हो जाता है स्केर हील तो इस तरह प्लांट को हमें निट ही जली और जिल्कुल है दोस्तों इसका वाज़से हमारा जो प्लांट का कमपोजिशन था वह चला गया अब यह टेपर की बात करते हैं दोस्तों मेन प्लांट को अगर हम चौप करते हैं तो यह जो टेपर है वो हमें इसके प्रोग्रेशन में काम आता है तो यह इतना मोटा प्लांट है और दीरे दीरे उपर जाता है तो यह प्रोग्रेशिव टेपर हो जाता है और प्लांट मेच्योर हमें यही करना है यह अगर अच्छे से मर्ज हुआ उसको हम कर पाए तो फिर यही एक बड़े से पेड का सकल ले ले गा और वही कहलाएगा बॉनसाय दोस्तों इसे तो बॉनसाय केते है नेचरल ट्री की तरह दिखना चाहिए इस तरह जब भी टाइम मिले तो इस तरह का होल जैसा जो लूप मिलता है वो इस तरह माटिरियल हटाने के बाद ही मिलता है यह अच्छे से कट करते हैं और कट को रिफाइन करते हैं दोस्तों साब कट नाइफ से तभी इस तरह का मूमकिन हो सकता है हिलिंग यहां हमने इस नहीं किया होगा यह डाइबेक किया है इसलि मिलता हैं दोश्तों इसे बने रहेगा थेंक्यों पर वच्छ में और लाइक सेयर और सब्सक्राइब हो सके तो जरूर कीजिएगा जिससे हमें नए नए वीडियो बनाने के लिए इंस्पिरेशन मिलती रहे हैं